रेलवे ने सोमवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कोरोना के खिलाफ जारी अपने अभियान की जानकारी दी। रेलवे बोर्ड के चेयरमैन ने बताया कि 5,231 रेलवे कोच को आइसोलेशन बेड्स में तब्दील किया गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से 6 मई को जो निर्देश जारी किए गए थे उसके आधार पर रेलवे आइसोलेशन सेंटर बनाने का काम कर रहा है। रेलवे कोच में बने आइसोलेशन सेंटर में कोरोना के हल्के लक्षण वाले मरीज रखे जाएंगे। कोरोना के संदिग्ध या पुष्ट मरीजों के लिए अलग से कोच बनाए जाएंगे। ऐसे हर कोच में आठ केबिन होंगे। रेलवे ने इसके लिए नोडल अफसर बनाए हैं जो अलग अलग राज्यों में कोविड केयर बेड्स की जानकारी देंगे। 130 स्टेशन ऐसे हैं जहां रेलवे की कोई मेडिकल टीम नहीं है, इसलिए राज्यों से कहा गया है कि वो पैरामेडिकल और मेडिकल टीम मुहैया कराएं। रेलवे के आइसोलेशन बेड का प्रबंधन राज्य के प्रमुख चिकित्सा अधिकारी करेंगे। जिस इलाके में आइसोलेशन सेंटर बनाए जाएंगे वो उस इलाके के अस्पताल से संबद्ध होंगे। इसके लिए एक एंबुलेंस भी रखी जाएगी जो मरीज को रेलवे के आइसोलेशन सेंटर से उस अस्पताल तक पहुंचा सके। दिल्ली के शकूर बस्ती में 50 कोच बनाए गए हैं। जरूरत के मुताबिक ये सभी कोच तैयार हैं। बढ़ते तापमान को देखते हुए सेंटर की छत को इंसुलेट करने की भी तैयारी है। रेलवे ने बताया कि महज 24 घंटे के अंदर कुछ वेंटिलेटर्स नागपुर से मुंबई पहुंचाए गए हैं। ऐसा इसलिए हो पाया क्योंकि भारतीय रेलवे का भारतीय डाक के साथ करार है।
सौ फीसदी प्लेसमेंट के साथ हम देंगे आपको मौका। Live 24 media institute. Admission open. Registration के लिए कॉल करें nine five six zero four six four one seven zero.